इस वीडियो में सरोजिनी नायडू के जयंती पर ही राष्ट्रीय महिला दिवस क्यों मनाया जाता है, साथ ही सरोजिनी नायडू और राष्ट्रीय महिला दिवस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। भारत में प्रतिवर्ष सरोजिनी नायडू जी की जयंती पर 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। 13 फरवरी को ही राष्ट्रीय महिला दिवस क्यों मनाया जाता है, ये हम लोग डिटेल्स में जानेंगे, तो आप वीडियो में बने रहें। उससे पहले सरोजिनी नायडू जी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर कर लेते हैं, जैसे कि सरोजिनी नायडू जी का जन्म कब हुआ था? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू जी का जन्म हैदराबाद में 13 फरवरी वर्ष अठारह सौ उनासी में हुआ था। सरोजिनी नायडू भारत की एक स्वतंत्र सेनानी और साथ ही एक प्रसिद्ध कवित्री भी थी। इनके पिता का नाम अघोरनाथ चट्टोपाध्याय थे, जो एक निजाम कॉलेज के संस्थापक के साथ ही रसायन वैज्ञानिक भी थे। इनके माता का नाम वरदा सुंदरी था और सरोजिनी नायडू जी ने वर्ष अठारह सौ अंठानवे में डॉक्टर गोविंद राजुलू नायडू से विवाह किया था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सरोजिनी नायडू जी द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? ऑप्शन चारों ही करेक्ट हो जाएंगे, A B C D. Sarojini Naidu ji एक प्रसिद्ध कवित्री थी और उनके द्वारा लिखी गई कुछ प्रमुख पुस्तकें हैं। सरोजिनी नायडू जी का प्रथम कविता संग्रह the golden threshold, जो कि 1905 में प्रकाशित हुआ था। और इसी के साथ दोस्तों मात्र तेरह वर्ष की आयु में उन्होंने लेडी ऑफ the lake नामक कविता की रचना की थी। The broken wings यह पुस्तक उनके द्वारा लिखी गई 1912 में प्रकाशित हुई थी। और भी उनके द्वारा लिखी गई कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, जैसे कि हैदराबाद के बाजारों में, the bird of time, the queen's rival, the royal tombs of Golconda, ये आदि शामिल हैं उनकी प्रसिद्ध रचनाओं में। सरोजिनी नायडू एक प्रसिद्ध कवयित्री के साथ ही भारत की एक स्वतंत्रता सेनानी भी थी। तो सरोजिनी नायडू जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू जी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। उनसे प्रभावित होकर ही सरोजिनी नायडू ने भारत की आज़ादी के संघर्ष में भाग लेना शुरू कर दिया। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, सरोजिनी नायडू जी ने मैट्रिक की परीक्षा कितने वर्ष की आयु में पास की? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। मात्र 12 वर्ष की उम्र में सरोजिनी नायडू जी ने मैट्रिक की परीक्षा पास की थी। इसी के साथ दोस्तों वह मद्रास प्रेसिडेंसी में पहले स्थान भी हासिल की थी। वह उर्दू, इंग्लिश, बांग्ला, तेलुगु, फारसी जैसे अन्य भाषाओं में निपुण थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सरोजिनी नायडू जी कांग्रेस के अध्यक्ष कब बनी? तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू जी कांग्रेस के अध्यक्ष वर्ष 1925 में बनी थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला सरोजिनी नायडू है। इसी के साथ दोस्तों सरोजिनी नायडू भारतीय राज्य की गवर्नर नियुक्त की गई पहली बार उत्तर प्रदेश राज्य की। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सरोजिनी नायडू पहली बार महात्मा गांधी जी से कब मिली थी?
तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू पहली बार महात्मा गांधी से वर्ष 1914 में मिली थी और महात्मा गांधी के नमक सत्याग्रह में भी उन्होंने साथ दिया था। क्वेश्चन नंबर एट है, सरोजिनी नायडू जी और किस उपनाम से जानी जाती है? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू जी को nightingale of india उपनाम से जाना जाता है। उनकी अपनी कविताओं के रचनाओं के लिए इन्हें bharat ki kokila कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सरोजिनी नायडू जी के जयंती पर कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। प्रति वर्ष भारत में सरोजिनी नायडू जी के जन्मदिन पर यानी कि तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। सरोजिनी नायडू के जन्मदिन पर ही भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस क्यों मनाया जाता है? तो भारत में हर साल तेरह फरवरी को सरोजिनी नायडू जी की जयंती को राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि वह हमारे देश की महिलाओं के लिए एक प्रेरणा थी। सरोजिनी नायडू एक स्वतंत्रता आंदोलन की एक राजनीतिक कार्यकर्ता होने के साथ साथ एक प्रसिद्ध कवित्री भी थी। उन्हें भारत कोकिला यानी कि nightingale of india कहा जाता है। सरोजिनी नायडू एक महिला थी जिन्होंने महिलाओं की मुक्ति के लिए गहराई से समझा और विद्रोह किया और जागरूकता पैदा करने का प्रयास किया। उन्होंने राजनीतिक और विधायी निकायों में महिलाओं के खिलाफ अन्याय देखा। उन्होंने 1917 में महिला भारतीय संघ की स्थापना में मदद की, जिसने महिलाओं के लिए वोट प्राप्त किए और विधायी कार्यालय रखने का अधिकार प्राप्त किया। यह सरोजिनी नायडू जी द्वारा किया गया योगदान भारत की महिलाओं के लिए एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। इसी कारण सरोजिनी नायडू जी के जयंती पर भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, सरोजिनी नायडू जी की मृत्यु कब और कहाँ हुई? तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू जी की मृत्यु 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास में यूपी के राजधानी लखनऊ में हुई थी, हार्ट अटैक के कारण। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सरोजिनी नायडू जी को किस पुरस्कार से नवाजा गया था? ब्रिटिश सरकार ने सरोजिनी नायडू को प्लेग महामारी से लोगों को बचाने के लिए उन्हें केसरे हिंद पुरस्कार से नवाजा था। इसी के साथ उनकी एक और भी उपलब्धियों को नोट कर तेरह फरवरी वर्ष उन्नीस को भारत सरकार ने उनकी जयंती के अवसर पर उनके सम्मान में पंद्रह नए पैसे का एक डाक टिकट भी जारी किया था। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे GK and current affair related videos के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर ले।